तो दोस्तों ये जो आवाज़ आप सुन रहे हैं इस ऑडियो को मैंने एडिट किया हुआ है और अभी जो आवाज़ आप सुन रहे हैं इस ऑडियो को मैंने एडिट नहीं किया हुआ है, जिसमें आप फैन की आवाज़, बैकग्राउंड म्यूजिक और भी काफ़ी सारे शोरगुल सुन रहे होंगे। So hello guys, welcome to Techno Kailash. Guys आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने YouTube videos के लिए ऑडियो को एडिट कर सकते हैं, अपनी ऑडियो को और भी ज़्यादा क्रिस्पी बना सकते हैं, अपनी ऑडियो में बेस ला सकते हैं, अपनी आवाज़ को भारी कर सकते हैं, बैकग्राउंड म्यूजिक रिमूव कर सकते हैं और जो भी शोरगुल है, पंखे की आवाज़ है, इन सारी चीज़ों को आप हटा सकते हैं और अपनी ऑडियो को और भी ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं, जिसकी वजह से आपकी ऑडियंस की रीच बढ़ेगी और आपका चैनल भी काफ़ी तेज़ी से ग्रो होगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक कंप्लीट ट्यूटोरियल देने वाला हूं कि कैसे आप अपनी ऑडियोज को एडिट कर सकते हैं। तो इसके बारे में जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो पे अंत तक और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा ले, क्योंकि हमारे चैनल पे ऐसे ही यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स की जानकारी दी जाती है। तो चलिए दोस्तों देर न करते हुए फटाफट से ले चलते हैं हम आपको अपने डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले तो आपको अपने लैपटॉप या पीसी में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जिसका नाम है Audacity. ये एप्लीकेशन इतना हल्का है कि ये किसी भी पीसी लैपटॉप में चल सकता है और किसी भी विंडोज में सपोर्ट करता है। तो सिंपली आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के साथ ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। दोस्तों ऊपर देख सकते हैं बहुत सारे फीचर्स दिए हुए हैं, जिनमें से 90% फीचर्स का हमें कोई काम नहीं है। तो आपको सिंपली मैं वही बताने वाला हूँ जिनका इस्तेमाल आपको अपनी ऑडियोज को एडिट करने के लिए करना है। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक रेड कलर का बटन देखने को मिलेगा जो कि रिकॉर्ड करने का बटन है। तो इस पे प्रेस करके सिंपली यहीं से ही आप अपनी ऑडियोज को रिकॉर्ड कर सकते हैं। हालांकि मुझे यहाँ पे कोई रिकॉर्डिंग नहीं करनी है, तो मुझे जाना है गैलरी से एक ऑडियो क्लिप सेलेक्ट करना है। तो गैलरी से अपने किसी भी फोल्डर को इसमें लाने के लिए सिंपली आपको कंट्रोल ओ पे प्रेस करना है, जिसके बाद आपकी गैलरी खुल के आपके सामने आ जाएगी। आप जहाँ भी अपना फाइल रखी हुई है वहाँ से सिंपली इंपोर्ट कर लेना है। डबल क्लिक करने के बाद आपकी फाइल इसमें इंपोर्ट हो जाएगी। इंपोर्ट होने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं प्लस और माइनस का आइकन दिया हुआ है। तो जैसे आप इसको प्लस करते जाएंगे आपका जो ट्रैक है वो जूम इन होता जाएगा और माइनस करेंगे तो आपका जो ट्रैक है वो जूम आउट होता जाएगा। तो चलिए हम इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेते हैं। जूम इन करने के बाद आप देख सकते हैं कि कुछ ऐसे एरिया हैं जहाँ पे कोई भी वेव्स देखने को नहीं मिल रहे हैं। तो यहीं से आपको अपने बैकग्राउंड नॉइज को कैप्चर करना है। तो सिंपली आपको इस एरिया को सेलेक्ट कर लेना है जहाँ पे आपकी कोई वेव्स ना हो। इसके बाद आपको सिंपली जाना है इफेक्ट वाले ऑप्शन में और यहाँ से नॉइज रिडक्शन पे क्लिक करना है और इसके बाद आपको गेट नॉइज प्रोफाइल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको एक बार आना है ट्रैक पे और अपने माउस को कहीं पर भी रख के क्लिक करना है। इसके बाद आपको कंट्रोल ए दबाना है और पूरे ट्रैक को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद एक बार फिर जाना है आपको इफेक्ट में और इफेक्ट में जाने के बाद नॉइज रिडक्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद सिंपली आपको ओके पे क्लिक करना है। थोड़े टाइम बाद यह आपके ट्रैक के नॉइज को रिड्यूस कर देगा। अब आपको सिंपली करना क्या है, जितना भी दूर का एरिया खाली है इसको आपको सेलेक्ट करना है और बैक स्पेस दबा देना है, जिसके बाद ये जो ट्रैक है खाली खाली वो हट जाएगा। मान लीजिए आपको किसी भी पार्ट से कोई ऑडियो क्लिप डिलीट करना है, कोई भी मिस्टेक हुआ डिलीट करना है, तो सिंपली आपको उस पार्ट को सेलेक्ट करना है और डिलीट वाले बटन पे दबाने के बाद वो पार्ट ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा।
और जैसे आप कंट्रोल जेड करेंगे तो वो पार्ट फिर से वापस आ जाएगा। तो दोस्तों ये तो हो गया हमारा नॉइज़ रिडक्शन का काम। नॉइज़ रिडक्शन करने के बाद सिंपली आपको कंट्रोल ए दबा के फिर से ट्रैक को सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद इफेक्ट में जाना है और इफेक्ट में जाने के बाद आपको एक बार इसको नॉर्मलाइज वाले ऑप्शन पे क्लिक करके नॉर्मलाइज कर देना है। नॉर्मलाइज करने के बाद आपको फिर से जाना है इफेक्ट वाले ऑप्शन में और यहाँ पे आपको फिल्टर कर्व का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जहाँ से आप अपनी ऑडियो की बेस को और ट्रेवल को बढ़ा सकते हैं। अब मान लीजिए आपकी जो ऑडियो है उसे और ज़्यादा आप शार्प बनाना चाहते हैं, आपको सिंपली जाना है मैनेज में। मैनेज में जाने के बाद फैक्ट्री प्रीसेट में और यहाँ पे आपको ट्रेवल बूस्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसके जरिए आप अपनी आवाज़ को शार्प कर सकते हैं। और यहाँ पे बेस बूस्ट का ऑप्शन मिलेगा, जिसके जरिए आप अपनी आवाज़ को भारी कर सकते हैं। तो मुझे अपनी ऑडियो में थोड़ा सा देना है शार्पनेस, तो मैं सिंपली ट्रेवल बूस्ट पे क्लिक करूंगा। ट्रेवल बूस्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो ये जो आप देख रहे हैं एक ग्राफ, इसको जितना ऊपर करते जाएंगे आपकी जो ट्रेवल है वो उतनी ज़्यादा इंक्रीज होती जाएगी। तो आप जितना इसको इंक्रीज करना चाहते हैं उतना कर लेंगे। और यहाँ पे प्रीव्यू का ऑप्शन दे रहा है, जहाँ से आप इसके प्रीव्यू को सुन सकते हैं कि हाँ आपकी आवाज़ कैसी आ रही है।
तो दोस्तों ये जो आवाज़ आप सुन रहे हैं इस आवाज़ को मैंने एडिट किया है और अभी जो आवाज़ आप सुन रहे हैं इस आवाज़ को मैं
अगर आपको सब कुछ परफेक्ट लग रहा है तो सिंपली आपको ओके वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप ओके वाले बटन पे क्लिक करेंगे, ये जो फाइल है वो आपकी बनकर तैयार हो जाएगी। दोस्तों बस इतना सा ही इफेक्ट यूज करना है आपको। अब मान लीजिए आप अगर फैक्ट के लिए अपनी ऑडियोज को रिकॉर्ड करते हैं तो आपको थोड़ा सा एडवांस फीचर में और जाना पड़ेगा। सिंपली जाना है इफेक्ट में। इफेक्ट में जाने के बाद यहाँ पे आपको रिवर्ब का ऑप्शन देखने को मिलेगा और साथ ही साथ इको का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसमें आपको जाकर सेटिंग करना है। दोस्तों जैसे आप इको वाले बटन पे क्लिक करेंगे और इसके इको को आप 0.01 पे रखेंगे, इसके बाद क्या होगा कि आपकी जो आवाज़ है वो थोड़ी सी गूंजेगी। जैसे मेरे प्यारे दोस्तों, दोस्तों बोलेंगे तो दोस्तों दोस्तों रिपीट होगा एक बार और। तो ऐसे अगर आप इको लाना चाहते हैं अपनी आवाज़ में तो ला सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे रिवर्ब का ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे आप रिवर्ब पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप रूम साइज को रखेंगे 50 पे और इसको सेट करेंगे तो क्या होगा कि आपकी जो आवाज़ है वो सुनने पे ऐसा लगेगा कि किसी कमरे में बंद करके आपको आवाज़ सुनाई दे रहा है। तो नॉर्मली जो फैक्ट के यूट्यूबर होते हैं वो रिवर्ब का यूज़ करते हैं। तो अगर आप फैक्ट के लिए वीडियोस बनाते हैं तो रिवर्ब का यूज कर सकते हैं। यहाँ से सिंपली प्रीव्यू सुन सकते हैं और प्रीव्यू सुनने के बाद अगर आपको पसंद आए तो ओके करके इसको अप्लाई करना है।
तो दोस्तों ये जो आवाज़ आप।
चलिए मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है इसलिए मैं इसको कैंसिल कर रहा हूँ। तो दोस्तों अब हो चुका है मेरा पूरा फाइल बन के तैयार। आपको जाना है सिंपली फाइल वाले ऑप्शन में और यहाँ से एक्सपोर्ट में और यहाँ से एक्सपोर्ट एज एम पी थ्री या फिर डब्ल्यू ए बी फॉर्मेट में सेलेक्ट कर सकते हैं। हालांकि मैं एक्सपोर्ट करता हूँ एम पी थ्री में, तो सिंपली एम पी थ्री आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आप इसका जो भी नाम देना चाहते हैं वो नाम दे सकते हैं। नाम देने के बाद सिंपली आपको सेव करना है। आपकी जो ऑडियो है वो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको ये ट्यूटोरियल समझ में आ गया होगा। अगर आपको लगता है कि अभी भी आपकी कोई चीज़ें समझ में नहीं आई है, आपकी कोई क्वेरी सॉल्व नहीं हुआ है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम का लिंक भी नीचे दिया हुआ है, वहां से जाकर आप हमें डीएम कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।